Hello guys, welcome back in our channel commerce with Sanjeev sir. दोस्तों, जो हमारी ये सीरीज़ चल रही है management accounting की, उसका हम पहला चैप्टर इसी वीडियो के साथ में एंड कर देंगे, क्योंकि पहले चैप्टर से 100% एक लॉन्ग क्वेश्चन थ्योरी में आता ज़रूर है। ये पहला चैप्टर जो था वो थ्योरी से संबंधित था। ओके, तो दो वीडियोस पहले बन चुकी थी, जिसमें पहले में था मीनिंग एंड कैरेक्टरिस्टिक्स, दूसरे वाले में था importance एंड स्कोप, और तीसरा वाला जो वीडियो बन के आया है यह है हमारा advantage and importance of management accounting. तो इतने टॉपिक में से सभी टॉपिक तो नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन एक दो टॉपिक को छोड़ करके बाकी सब पूछे जाते हैं इसमें से। ओके, तो बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। इस वीडियो में मैंने आपको 12 हेडिंग्स दी हैं, आपको वहाँ पर 9 से 10 हेडिंग्स अगर आप लिख करके आते हैं then आपका जो मैटर है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ओके, बाकी लिखने के लिए कोई लिमिट नहीं है, लेकिन कम से कम 8 से 10 हेडिंग्स होना ज़रूरी है। हमने यहाँ पर 10-12 हेडिंग और दो एक हेडिंग और अलग से बता देंगे, ठीक है। तो कुल मिलाकर के यह जो आपका टॉपिक है वो लिखने के लिए पर्याप्त हो जाएगा। इनको ध्यान से सुनिए, मैंने हिंदी इंग्लिश दोनों में लिख दिया है, जिससे किसी भी स्ट्रीम से प्रॉब्लम ना हो। ओके, तो हम समझते हैं यहाँ पर importance के बारे में, कौन-कौन से importance हैं, ठीक है। अगर प्रॉफिट लिखने को आता है, देखिए दो में से एक ही चीज़ आएगा, या तो importance आएगा प्रॉफिट आएगा, दोनों का मतलब एक ही होता है। हिंदी में महत्व या लाभ कहते हैं। तो पहला है मैक्सिमम बिजनेस प्रॉफिट। देखिए जब हम management accounting का इस्तेमाल करते हैं, इसका प्रयोग करते हैं, management accounting को समझते हैं सही से, तो उसको फॉलो करते हैं, तो हमारे लिए मैक्सिमम बिजनेस प्रॉफिट रिसीव होता है। ओके, क्योंकि जितना भी प्रॉफिट इंक्रीज होता है वो किससे होता है, अच्छे मैनेजमेंट से होता है। और management accounting का सबसे बड़ा फ़ायदा यही होता है कि सीधे-सीधे जो बिजनेस का मेन एम होता है उसको सीधे इफेक्ट करता है। ओके, सेकंड है बेस्ट मैनेजमेंट। देखिए management accounting का दूसरा फ़ायदा यह है कि हमारा जो प्रबंध है वो भी बहुत अच्छा हो जाता है। यानी मैनेजमेंट का प्रयोग जब हम कर रहे होते हैं तो ऊपर से लेकर के और नीचे लेवल तक का जो भी हमारा वर्कर्स है वो अपने आप को थोड़ा आ, मतलब सिस्टमेटिक ढंग से प्रेजेंट करने का प्रयास करता है, क्योंकि उसकी मजबूरी भी होती है। ओके, तो further we can say it is best management by using management accounting. Next है कंपटीशन विद अदर्स। देखिए अन्य लोगों से या अन्य उत्पादकों से या जो अदर प्रोडक्शन कर रहे हैं बिल्कुल एक जैसे ही हैं, जैसे नेटवर्क के क्षेत्र में जाएंगे तो आइडिया है, वोडाफोन है, ठीक है, और जियो कंपनी है, एयरटेल है। तो इनमें क्या होता है, ये एक जैसी कंपनियां सेवा दे रही हैं। भाई सब सबका काम है कि आपकी कॉलिंग कराना, नेट की सेवा देना, ठीक है, और अदर आ, मतलब सेवाएं देना। तो इनके साथ साथ में इन कंपनियों के बेस में आपस में कंपटीशन किस बेस पे हो सकता है, जिसका मैनेजमेंट अच्छा होगा, ओके, उसी बेस पे इनमें कंपटीशन में आगे निकला जा सकता है। नेक्स्ट है बेस्ट यूज ऑफ सोर्सेज, जितने भी साधन होते हैं उनको सही से प्रयोग करना का फायदा भी हमें management accounting दिलाता है। नेक्स्ट है प्रॉपर प्लानिंग, उचित नियोजन के लिए, अच्छी योजना बनाने के लिए भी सहायक होता है कौन सा, management accounting. तो ये इसके लाभ हैं जो हम इस समय समझ रहे हैं। तो अभी नेक्स्ट करेक्ट डिसीजन, सही निर्णय, ये भी किसके थ्रू हम ले पाते हैं, management accounting के थ्रू ही ले पाते हैं। इंप्रूवमेंट इन कस्टमर सर्विस, ग्राहकों की सेवाओं में जो सुधार होता है वो भी management accounting के द्वारा ही होता है। नेक्स्ट है रिडक्शन इन वेस्टेज, जो नुकसान होता है, क्षय होता है, ठीक है, उसमें भी कमी आती है, किसके थ्रू, management accounting के थ्रू। ओके, नेक्स्ट है फ्री फ्रॉम बिजनेस साइकिलिंग। देखिए बिजनेस साइकिलिंग को समझना बहुत ज़रूरी है, इसी को कहते हैं बिजनेस का उतार चढ़ाव। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, देखिए ये साइकिलिंग जो होती है ये बराबर चलती रहती है, ओके। तो क्या होता है कि कभी उतार कभी चढ़ाव, आपने भी देखे होंगे दोस्तों, मार्केट में कभी किसी वस्तु का मूल्य कम हो जाता है, कभी ज़्यादा हो जाता है। लेकिन जब आपका परफेक्ट प्लानिंग होगा तो प्लानिंग के बेस पे आपके बिजनेस में कोई फ़र्क ही नहीं पड़ेगा कि आगे आने वाला जो है साइकिलिंग में क्या होगा क्या नहीं होगा, क्योंकि आपका जो मैनेजमेंट है वो इस बात को बहुत अच्छे से जान रहा होगा, पहले से ही अनुमान लग जाता है। बिजनेस तो वैसे भी पूर्व के अनुमान पे ही चलता है, क्योंकि कल क्या घटित होने वाला है ये कोई नहीं जानता है, लेकिन एक अनुमान तो लगाया जा सकता है। तो इसके थ्रू, management accounting के थ्रू ये खुद अनुमान लग जाता है कि अब मार्केट में क्या होने वाला है। ओके, तो साइकिलिंग से भी फ्री हैं। नेक्स्ट है बेस्ट लेबर इफिशियंसी। देखिए श्रमिकों की अच्छी कुशलता, यानी अरे सीधे भाषा में ये कह सकते हैं कि श्रमिकों से अधिक से अधिक काम लेना, ये भी management accounting के द्वारा ही आ, सफल होता है। जैसे कोई मैनेजर है तो वो अगर अच्छा व्यवहार करता है अपने वर्कर्स के प्रति, तो क्या कर सकता है कि वो उनसे वर्क ज़्यादा ले सकता है। कैसे ले सकता है, देखिए मैं आपको समझाता हूँ। किसी भी शिफ्ट में मान लीजिएगा, किसी भी कंपनी में एक कम, देखिए छो, छोटी छोटी जो प्रोडक्शन करने वाली कंपनियां होती हैं तो एक साथ कम से कम 2000 लोग वर्क करते हैं। ओके, और 8 घंटे का जो वर्क होता है तो इसकी 3 शिफ्टें चलती हैं, तो हम कह सकते हैं कि 24 घंटे में कितना 6000 वर्कर तैयार कर काम कर रहा है।
अब क्या होता है कि जब एक शिफ्ट छूटती है दूसरी शिफ्ट आती है तो उसके बीच में क्या होता है, कुछ टाइमिंग गैप हो जाता है। क्या होता है कि पाँच मिनट पहले से ही जो वर्कर्स होते हैं वो काम करना बंद कर देते हैं और अगले वाले जब तक अपने वर्क पे पहुंचते हैं तो उनके लिए भी कम से कम दो चार मिनट अपनी तैयारी में लग जाते हैं। और अगर, अगर कोई मैनेजर इनसे अच्छा व्यवहार करे और उनको बताए कि भाई जब तक अगला व्यक्ति आ ना जाए तब तक आप प्रोडक्शन में लगे रहना, आपके सैलरी टाइम पे देंगे, बोनस टाइम पे देंगे, सैलरी में इंक्रीमेंट भी लगा के देंगे अगर कंपनी को फ़ायदा होता है। तो कुल मिलाकर के अगर 6000 लोगों से ही अगर पाँच मिनट का वर्क अगर एक्स्ट्रा करा लिया हमने तो सिक्स फाइव जा होता थर्टी, हमने तीस हज़ार मिनट वर्क करा लिया। और तीस हज़ार मिनट, ये पाँच मिनट बहुत छोटी सी चीज़ है। आप भी अगर कल commerce पढ़े हुए हैं लोग हैं वो मैनेजर ही बनते हैं। अगर आप मैनेजर बनते हो, अच्छे से बात करते हो तो कौन कहना आपका नहीं मानेगा, सब कहना मानेंगे। अगर हम सिक्सटी से इसे डिवाइड कर देंगे तो सिक्सटी फाइव जा कितने होते हैं, थर्टी होते हैं, यानी 500 ओवर्स, यानी 500 घंटे आपने एक्स्ट्रा काम करा लिया। 500 घंटे में एक व्यक्ति 8 घंटे काम करता है, एट सिक्स जा फोर्टी एट होते हैं, एट थ्री जा आपने तिरसठ लोगों का काम, यानी 63 लोगों का काम एक्स्ट्रा ले लिया। और एक व्यक्ति को अगर आप मात्र 300 ही देते हो तो जीरो जीरो थ्री थ्री जा नाइन, थ्री थ्री जा सिक्स जा एटीन, अट्ठारह हज़ार नौ सौ रुपये का तो काम आपने एक दिन में ही एक्स्ट्रा कमा लिया। ओके, तो यही होता है हमारा best planning, best management. Okay, इसके लिए जिसने समझा होगा वो बात को समझ गया होगा कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। और ये तो पाँच मिनट का था और दोनों शिफ्टों को अगर कंट्रोल कर लिया, दस मिनट कर लिया तो इसका जस्ट डबल हो जाएगा। तो इसी तरह से उनकी क्या होती है, इफिशियंसी बढ़ाई जाती है, श्रमिकों की कार्यकुशलता को इंक्रीज किया जाता है। ओके, नेक्स्ट है रिडक्शन इन रिस्क, जोखिमों में कमी। अरे जब मैनेजमेंट अच्छा होता है तो जो भी आने वाले नुकसान इत्यादि होते हैं उनसे बचा जा सकता है, क्योंकि मैनेजमेंट के आधार पर ही हम इन चीज़ों से जान सकते हैं, पहले से ही उनके लिए तैयार रहते हैं। बेटर रिजल्ट, अच्छे परिणाम भी इसी के थ्रू मिलते हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे महत्व और लाभ जिनको हमने बहुत अच्छे से समझा, और ये बहुत छोटा सा ही टॉपिक था और इस चैप्टर को हम यहीं पर आ, पूरा करते हैं। और एक बार इनको और एक बार मैं रिपीट कर दूं, एक मिनट नहीं लगेगा। मैक्सिमम बिजनेस प्रॉफिट है, इसको अधिकतम लाभ कहते हैं। बेस्ट मैनेजमेंट है, इसे अच्छा प्रबंध कहते हैं। कंपटीशन विद अदर्स, अन्य उत्पादकों से प्रतिस्पर्धा है। बेस्ट यूज ऑफ सोर्सेज, साधनों का उचित प्रयोग है। प्रॉपर प्लानिंग, उचित नियोजन है। करेक्ट डिसीजन, सही निर्णय है। इंप्रूवमेंट इन कस्टमर सर्विस, ग्राहकों की सेवाओं में सुधार। रिडक्शन इन वेस्टेज, क्षय में कमी। फ्री फ्रॉम बिजनेस साइकिलिंग, व्यापारिक उतार चढ़ाव से मुक्ति। बेस्ट लेबर एफिशिएंसी, अच्छी श्रम कुशलता। रिडक्शन इन रिस्क, जोखिम में कमी। बेटर रिजल्ट, अच्छे परिणाम। ये सारे के सारे लाभ और importance थे, महत्व थे किसके, management accounting के। दोस्तों मैंने आपका एक भी सेकंड ख़राब नहीं किया। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों में शेयर कर दें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली सारी वीडियोज़ आपको मिले ही और थोड़ा हमारा भी हेल्प हो जाए। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले चैप्टर के साथ। जुड़े रहें commerce with Sanjeevsir के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।